पूरा विश्व इस समय वैश्विक महामारी कोरोना वायरस से लड़ रहा है। जिस देश की वजह से महामारी आई, उस देश की एक और करतूत सामने आई है। चीनी सरकार देश भर में करोड़ों लोगों के डीएनए सैंपल जमा कर रही है, जिसकी मदद से चीन जेनेटिक डेटाबेस तैयार कर रहा है। बता दें कि न्यूयॉर्क टाइम्स में प्रकाशित एक लेख में टोरंटो विश्वविद्यालय में राजनीतिक विज्ञान में पीएचडी के छात्र एमिल डर्क और आधुनिक चीन में जातीय मुद्दों के विशेषज्ञ जेम्स लिबॉल्ड का कहना है कि असंतोष चीन में एक अपराध है और देश में उपजे संतोष का दमन करना पुलिस का मुख्य कार्य है। उन्होंने बताया कि अधिकारियों का लक्ष्य साढ़े तीन करोड़ से लेकर सात करोड़ चीनी पुरुषों के डीएनए के नमूनों को एकत्रित करना है। लेख में ये लिखा गया है कि पारिवारिक रिकॉर्ड, पुलिस रिपोर्ट में गवाहों के बयान आदि में ये डीएनए के सैंपल एक ताकतवर टूल की तरह बनकर उभरेंगे। चीनी प्रशासन इन लोगों को आसानी से ट्रैक कर सकेगा, जिस भी वजह से वो करना चाहेगा। हालाँकि चीनी सरकार ने इस तरह के किसी भी कार्यक्रम के अस्तित्व से इनकार किया है। चीनी सरकार के इस कदम के बारे में खुलासा करना जारी रखेंगे, ये उसके लेखकों का कहना है। इसमें ऑनलाइन सबूत जुटाना, सरकारी रिपोर्ट, डीएनए किट्स और परीक्षण सेवाओं के आधिकारिक खरीद आदेश शामिल हैं। वहीं ऑस्ट्रेलियाई रणनीति नीति संस्थान द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट में लेखकों ने कहा कि उन्होंने चीनी सरकार के अनुवांशिक निगरानी के कार्यक्रम की सीमा को उजागर किया है। यह अब शिनजियांग, तिब्बत और अन्य क्षेत्रों तक सीमित नहीं है, जो कि ज़्यादातर जातीय अल्पसंख्यकों द्वारा आबादी वाले इलाके हैं। इन इलाकों में सरकार के दमन की नीति सभी के सामने है। देश भर से लोगों के डीएनए को इकट्ठा किया जा रहा है। इनमें से यूनान और गुइझोउ के दक्षिण पश्चिम प्रांत, हुनान के मध्य दक्षिण प्रांत समेत कई अन्य प्रांत के लोग भी शामिल हैं। उन्होंने लिखा कि हमें कई फोटोज बतौर सबूत मिली है, जिसमें पुलिस बच्चों के खून के नमूने ले रही है। ये संयुक्त राष्ट्र convention on the rights of the child के तहत चीन की जिम्मेदारियों का स्पष्ट उल्लंघन है और हमें आधिकारिक दस्तावेज सहित नए प्रमाण मिले हैं, जिससे पता चलता है कि प्रमुख शहरी केंद्रों में डीएनए नमूने भी इकट्ठे किए जा रहे हैं। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।